अभी जैसा कि यहाँ देख सकते हो कि इसका फ्रंट कैमरा यूज़ करके रिकॉर्ड कर रहा हूँ और ये 2K तक की वीडियो को रिकॉर्ड कर सकता है। और अभी फ़िलहाल जो मैं यूज़ कर रहा हूँ 720p। प्राइस के हिसाब से फीचर तो मुझे लगता है कि ठीक ठाक है। बाकी आवाज़ वगैरह कैसी आ रही है कमेंट करके बताना। वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो लाइक करना।
सेटअप करते करते एक का तो 5G network देखो यहाँ पर आ गया और ये एयरटेल 5G है।
फाइनली दोस्तों आज मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और एक्साइटमेंट का जो लेवल है बहुत ज़्यादा आई है because मैंने अपना पहला 5G smartphone purchase कर लिया है। इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा और आपको इसके कुछ फीचर्स वगैरह बताऊंगा। वैसे अगर आपने गेस किया हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा और नहीं भी किया है तो इस वीडियो को पूरा देखना, आपको पता चल जाएगा कि कौन सा स्मार्टफोन जो कि मैंने परचेस किया है। बाकी अगर आपको इस 5G smartphone के बारे में कुछ और भी जानना हो तो नीचे कमेंट करके जरूर पूछिएगा, मैं आपके उस कमेंट पर रिप्लाई भी करूंगा और हो सकेगा तो उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। ये वीडियो अगर थोड़ी सी पसंद आई हो ना तो प्लीज लाइक जरूर करना मोटिवेशन के लिए। तो चलिए देखते हैं। वैसे भी दोस्तों बता दूं ना, एक्साइटमेंट जो बहुत ज्यादा है। चलो फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और दिखाते हैं कि आपको बॉक्स के अंदर में क्या क्या चीजें मिलने वाली हैं। बाकी दोस्तों वीडियो को प्लीज लाइक जरूर करना। तो ये बॉक्स है, अब बॉक्स पैकिंग वगैरह ठीक ठाक आने लगी है अमेज़न की। इसको इस तरह से अनबॉक्स कर लेते हैं और I think अब आपने गेस कर लिया होगा कि कौन सा मोबाइल होना चाहिए। वैसे अगर अभी भी कर पाए तो प्लीज नीचे कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी देखो टेन टेन ये रहा। जी हाँ दोस्तों, ये है मेरा पहला Lava Blaze 5G जो कि बहुत बड़ा बड़ा मेंशन है और यहाँ तो कोई ग्लो कर रहा है। और बाकी दोस्तों यहाँ पर एक्साइटमेंट इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि ये देश का पहला सबसे सस्ता 5G smartphone है। वैसे आपको क्या लगता है देश का है सबसे सस्ता 5G smartphone? Comment करके जरूर बताना। तो चलिए, जैसा कि देख सकते हैं कि बॉक्स के ऊपर में कुछ डिटेल वगैरह दी गई है, यहाँ पर कुछ डिटेल है। और दोस्तों यहाँ पर आप इसका 5050 रुपए का लगभग बेनिफिट उठा सकते हैं मिंत्रा और Z5 का। वो कैसे उठाएंगे वो मैं आपको वीडियो में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। बाकी यहाँ पर प्राउडली इंडियन और यहाँ पर कुछ डिटेल वगैरह दी गई है, आप चेक कर लेना। तो चलिए फटाफट इसके अनबॉक्स करते हैं। ये एकदम सील्ड है, इसको कट कर लेते हैं यहां से भी और इसको देखते हैं कि ये उठता है। ये उठ गया। बॉक्स के अंदर इधर कुछ नहीं है, इसको करते हैं साइड में। और ये एक बॉक्स मिला है, इसमें एक TPU case है और जो कि अच्छी क्वालिटी का है और ये कुछ दिन बाद पीला हो जाता है, वो दिखाऊंगा कि मैं कब पीला होगा। बाकी स्क्वायरिश डिजाइन में है।
और एक सिम इजेक्टर टूल जो कि एक ही बार सिर्फ काम आता है। और दोस्तों ये है फ्री सर्विस एट होम, और ये अभी तक कोई भी मोबाइल कंपनी आपको प्रोवाइड नहीं कराती है। और वो किस तरीके से करेगी, क्या क्या चीजें होगी फ्री एट होम सर्विस, तो वो यहाँ पे डिटेल दी गई है। आप चाहो तो इसको पिंच एंड जूम करके पढ़ लेना। मुझे नहीं पता कि लोग क्या कहते हैं इसके बारे में, मुझे नहीं मालूम। कीमत के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो चीज ये प्रोवाइड करा रहा है उस कीमत पर फिलहाल के टाइम में अभी आपको कोई भी ऐसा स्मार्टफोन नहीं मिलेगा जो कि 10,000 से कम की प्राइस में, 10,000 से कम मतलब 1 रुपए कम, जो कि 10,000 से कम की प्राइस में आपको जो फीचर्स इसके अंदर मिल रहे हैं वो अभी फिलहाल किसी और स्मार्टफोन्स के अंदर में नहीं है। जितना मैंने अभी इसको यूज किया उसके हिसाब से मैं बता रहा हूं, सब कुछ ऑसम लेवल का है। अगर आप एक बजट स्मार्टफोन खरीदने के बारे में सोच रहे हो तो मैं तो रिकमेंड करूंगा कि यही 5G phone अभी के टाइम में परचेस करो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी ये वीडियो को पूरी देखना और क्यों कैसे सब पता चल जाएगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी जरूर है बट देखना जरूर अगर आपने इंटरेस्टेड हो और बाय करना चाहते हो Lava Blaze 5G। जी हाँ, बाकी दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो मेरे पास एक ही और मोबाइल है, इसमें सेकेंडरी माइक्रोफोन दिया गया है, नॉइस कैंसिलेशन भी इससे अच्छा खासा हो जाएगा और इसमें कुछ नहीं दिया गया है। 11,000 का वो है, 10,000 का ये है। अब 10,000 की प्राइस पॉइंट के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये अच्छा स्मार्टफोन है जो कि 5G service हमको प्रोवाइड कराता है। बाकी यहाँ लावा की ब्रांडिंग है, 5G लिखा हुआ है। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि स्क्रीन गार्ड लगवा दिया है, बट यार 80 रुपए खर्च हुए और स्क्रीन गार्ड भी देखो सही से नहीं लगा पाया। यहाँ देखो बबल, यहाँ बबल, यहाँ बबल। और फिर दुकानदार ने कहा कि सर आप कहें तो उसको चेंज कर दें। मैंने कहा यार चेंज करोगे तुम्हारा नुकसान होगा ही, कुछ पैसे कम ले लो। तो वही हुआ, यहाँ देख रहे हो ना, ये, चलो जो भी है। तो फिलहाल ये स्क्रीन कवर लग गया है, अब थोड़ा सा रिलैक्स हो गया। देखो यार यूट्यूबर होने का मतलब ये नहीं कि उस तरीके से डिवाइस को यूज कर पाना जैसा जो और लोग कर पाते हैं, तो अपने बस का नहीं है। फ्लैट एज है और ये खड़ा हो पाएगा, I think नहीं हो पाएगा। और दोस्तों ये ग्लास बैक तो है, बट ग्लास बैक का वो ग्लास बैक नहीं लग रहा जो मेरा OnePlus 6 में था। बाकी ये टेक्सचर भी अजीब सा है। चलो जो भी है, और फिंगरप्रिंट इस पे आएगा, I think fingerprint वगैरह नहीं आ रहा है, तो जो भी है। चलिए अब इसको ऑन करते हैं फटाफट।
और देखते हैं कि ऑन करने के बाद इसको सेटअप करते हैं। और ये साइड वाला ही फिंगरप्रिंट है, बहुत ज़्यादा पतला है। तो यहाँ पर ये लावा लिख के आ गया। देखो HD+ display है, अगर आपको यहाँ पे दिखाऊं तो ऐसे नजर आ रहा है और ऐसे आपको नजर नहीं आएगा। थोड़ा सा डिस्प्ले बहुत ज़्यादा वो तो नहीं है। तो अब ये हाइब्रिड सिम स्लॉट है, ये मुझे थोड़ा अच्छा नहीं लगा। और बाकी मोबाइल्स की तरह में यहाँ पर इसमें किसी भी तरीके का आपको यहाँ पर गैस्केट नहीं दी गई है, जो कि हल्का फुल्का ही वाटर को, ड्रॉपलेट को बचा पाए, तो ये चीज़ नहीं हो पाएगा। एक सिम या एक मेमोरी कार्ड या दो सिम। सबसे पहला जियो का सिम ही लगाते हैं और सुनने में आया था कि जियो का सिम लगाते ही ऑटोमेटिक एक्टिवेट हो जा रहा है। तो चलो सबसे पहले जियो का 4G SIM है, अब देखते हैं कि ये 5G में कन्वर्ट होता है कि नहीं। तो ये लगा दिया और ये कुछ मोबाइल नेटवर्क पकड़ेगा। और जैसा कि यहाँ पर देख रहे हो, यहाँ पर 4G network आ गया। अब इसमें कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट है कि नहीं वो मुझे पता नहीं है। OTG का सपोर्ट है और कॉल रिकॉर्डिंग है, ये अच्छा है कि गूगल डायलर नहीं है। अब ये देखना होगा क्या ये ऑटोमेटिक कॉल को रिकॉर्ड कर पाता है, ये भी अभी देखना होगा। और अभी 4G network है और अपना एरिया जो है वहां पे 5G है, तो अभी देखते हैं कि क्या ये 5G आएगा। और यहाँ पर देखो ये बबल नजर आ रहा है यार, उसने कहा था कि नजर नहीं आएगा। काफी क्लीन है, बढ़िया है, थोड़ा सा स्लो फील हो रहा है। चलो फास्ट है, दूसरे उंगली से भी खुल जाएगा, देखते हैं। नहीं खुल रहा। फेस प्रायोरिटी थोड़ा सा डिले है। अब बाकी दोस्तों आउट ऑफ the box ये यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 12 मिल जा रहा है। बाकी कितने अपडेट वगैरह मिलेंगे अभी कुछ क्लियर नहीं है, वो आने वाले टाइम में पता चलेगा। बाकी यहाँ पर सारा चीज कंप्लीट हो गया है और 4G plus का सपोर्ट इसमें नहीं है। बाकी एकदम क्लीन एंड्रॉइड है, और यही चीज मुझे चाहिए थी। और कैमरा सेटअप आपको दिखा देते हैं। यकीन मानो दोस्तों, अब बाकी लोगों का तो मुझे नहीं पता, बट आप यकीन मानो कलर वगैरह जो अभी आप देख रहे हो ना, और यहाँ पर 4x तक का डिजिटल जूम है जो कि ठीक है। ओवरऑल देखा जाए, सच बता रहा हूं, इम्प्रेसिव है। बाकी यहाँ पर देख सकते हो 50 मेगापिक्सल में अच्छी खासी फोटो डिटेल वगैरह आ रही है, यहाँ पर देख सकते हो आप।
बहुत बुरा नहीं है। 10.24 वोल्ट का ये चार्जर है, यहाँ पर देख सकते हो 0.5 एम्पियर। और बाकी यहाँ पर देखा जाए सेटिंग में तो आउट ऑफ the box हमको जो मिलेगा, अबाउट फोन के सेक्शन में जाते हैं और एंड्रॉयड वर्जन, तो यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखो out of the box Android 12 मिल रहा है। बाकी इससे रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हो प्लीज बेझिझक नीचे कमेंट करो, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई भी करूंगा और बहुत जल्द कोशिश करूंगा इस पे और भी ढेर सारी वीडियो बनाऊं ताकि जो भी इसके प्रोज एंड कॉन्स है वो आपको प्रॉपर पता चल सके। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना।